नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका आज के खास आयुष्मान भव में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 10 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल लेकर के उपस्थित हूं। अगर आप 10 अक्टूबर को पैदा हुए हैं तो पूरा साल आपका कैसा बीतेगा, यही आज के कार्यक्रम का विषय है। पहले तो बधाइयाँ, शुभकामनाएं 10 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों के लिए, और शुभकामनाएं उनके लिए भी जिनकी आज शादी की सालगिरह है, जिन्होंने आज शादी, शादी किया होगा आज की तारीख में 10 अक्टूबर को। शुरुआत करते हैं, पहले बताते हैं कि 10 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों की शिक्षा किस तरह से बीतने वाली है इस साल। पढ़ाई के मामले में अनुकूलता रहेगी, पढ़ाई कोई बहुत मुश्किल नहीं आएगी, शिक्षा बहुत अच्छी करेंगे आप। दिसंबर, जनवरी, फरवरी ये तीन महीना बोर्ड एग्ज़ाम के होते हैं। जो 10वीं 12वीं का एग्ज़ाम दे रहे हैं बच्चे, उनके लिए पुनर्वसु नक्षत्र है, ठीक रहेगा, घबराने की आवश्यकता नहीं है। बृहस्पति अच्छी स्थिति में भी हैं। चंचलता थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। प्यार मोहब्बत वाले जो मसले होते हैं, जिनसे आप डिस्टर्ब हो, जिनसे आपका दिमाग अस्थिर हो, उन मसलों को थोड़ा हटाना पड़ेगा। आपके लिए बहुत सोच समझ करके कदम बढ़ाना होगा। स्वास्थ्य साथ देगा। मार्च अप्रैल थोड़ा सा पेट से परेशान रहेंगे। मई जून बहुत अच्छा जाएगा, कहीं बाहर एडमिशन वगैरह लेने के लिए अनुकूल रहेगा समय। जुलाई, अगस्त, सितंबर ये तीन महीना उन लोगों के लिए बेहतर होगा जो विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं। व्यापार, दिनांक 10 अक्टूबर को पैदा हुए लोग जो बिजनेस करते हैं उनको इस वर्ष कुछ लॉसेज होंगे। ओवर स्मार्टनेस, ओवर कॉन्फिडेंस ये आपको परेशान करने वाला है। कहीं पैसा दिया होगा तो ब्लॉक हो जाएगा। दिसंबर जनवरी में कुछ परिवर्तन होंगे। मार्च अप्रैल पार्टनरशिप टूट जाएगी होली के लमसम में। जून, जुलाई, अगस्त ये तीन महीना आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। इन तीन महीनों में आपके लिए कुछ बहुत बड़ा और सकारात्मक हो सकता है। सितंबर महीने में बिजनेस कहीं बाहर फैला सकते हैं। सितंबर 21 में प्राइवेट सेक्टर नौकरी में बदलाव दिसंबर, मार्च, जून, अगस्त, अक्टूबर। बदलाव मतलब जैसे एक कंपनी है, यहाँ पर सैलरी नहीं बढ़ रही है या एनवायरनमेंट आपको अच्छा नहीं लग रहा, तो इन जिन महीनों को हमने जिक्र किया इसमें आप चेंज के लिए कदम बढ़ सक-, बढ़ा सकते हैं प्राइवेट सेक्टर वाले।
कहीं कंपनी के काम से इस साल अब बहुत ज़्यादा प्रवास में रहना पड़ सकता है, बाहर यात्राओं में रहना पड़ सकता है। किसी एमएनसी में है आप, मल्टीनेशनल कंपनी में है तो थोड़ा बहुत फरवरी और जून परेशान करेगा। मकान का सुख ले सकते हैं, वाहन का सुख ले सकते हैं, ये सब जुलाई के बाद। दिनांक 10 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों की गवर्नमेंट जॉब की चर्चा करें तो सरकारी क्षेत्र वाले दो ही खास तौर पर बात होती है, एक प्रमोशन और एक ट्रांसफ़र। अगर आप प्रमोशन प्रमोशन के लिए ढाई तीन साल से भी वेट कर रहे हैं तो अब समय आ गया है, आपका प्रमोशन हो सकता है। फरवरी, जून, अगस्त। ट्रांसफ़र के लिए मार्च का महीना बहुत अनुकूल रहेगा। बॉस के साथ विवाद ना करिएगा और अपने आप को एग्रेसिव होने से बचाइएगा, नहीं तो समस्याओं में आ सकते हैं। मकान का सुख दिसंबर में, फरवरी में और अगस्त में संभव है। बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। पति पत्नी के बीच परिस्थितियां बहुत सकारात्मक रहेंगी, अनुकूल रहेंगी। पति पत्नी एक दूसरे को समझेंगे, जानेंगे, जांचेंगे और कदम दर कदम आगे बढ़ेंगे। लव लाइफ की स्थिति देखें तो थोड़ा बहुत असहज स्थिति दिसंबर से शुरू हो जाएगी। मार्च आते आते हो सकता है ब्रेकअप हो जाए या हो सकता है वैलेंटाइन वीक फरवरी में ही हो जाए। किसका होगा ब्रेकअप? जो 10 अक्टूबर को पैदा हुआ है। कोई नया प्रपोजल आपको मई के बाद उम्मीद करिएगा और अभी तक अगर सिंगल हैं तो मई के बाद उम्मीद कर भी सकते हैं। पूरी पॉसिबिलिटी बन रही है। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की, तो पेट, आंख और लीवर की प्रॉब्लम बहुत परेशान करेगी। एक्सीडेंट्स फरवरी, जून, अगस्त, अक्टूबर, चार महीना वाहन चलाने में सावधानी बरतें। उपाय के तौर पर तीन पीपल के पौधे कहीं पर भी श्मशान घाट पर जहां लाशें जलती हैं वहां आप लगा सकते हैं या किसी से लगवा सकते हैं। जिनकी आज शादी की सालगिरह है, ग्यारह लौंग काले धागे में बांधकर शिवलिंग पर आप चढ़ा दीजिएगा। पति पत्नी मिलकर करेंगे तो असर ज़्यादा होगा। परमात्मा आप सबको यशस्वी बनाए, सौभाग्यशाली रहें आप सब हमेशा, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहे, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। मित्रों, आप हमसे गाज़ियाबाद मिल सकते हैं। गाज़ियाबाद में मिलने के लिए दिए गए नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करें और मिलने का समय सुनिश्चित करें। अनुमति चाहेंगे, प्रसन्न रहिएगा आप लोग। नमस्कार, श्री राधे।